बेसन के लड्डू खाना तो सभी को पसंद है। आज मैं बना रही हूँ बेसन के लड्डू। आप भी इसे घर पर बना सकते हैं आसानी से। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन जाती है और घर के सूती घी में बना हुआ Laddu मार्केट के लड्डू से ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। तो चलिए इस Laddu को बनाना शुरू करते हैं। तो ये Laddu बनाने के लिए हम जो भी सामग्री लेंगे उसका नाप हम एक ही कप या कटोरी से करेंगे। कोई भी आप किचन का कटोरी या कप सेट कर लें और उसी से सारा मेजरमेंट करें। यहाँ पर मैंने लिया है बेसन और ये बेसन अगर आपको ये मोटा वाला बेसन मिलता है तो आप ले सकते हैं, नहीं तो ये बारीक वाला बेसन ही मिलता है आजकल। मैंने यहाँ पे दो कप लिया है बेसन, नॉर्मल कप से ही ले रही हूँ। और यहाँ पर एक कप लिया है शुगर, ये भूरा वाला शुगर है जो कि Laddu में यूज़ करते हैं, मार्केट में इजीली मिल जाता है। तो ये भूरा शुगर थोड़ा सा दानेदार होता है, Laddu के लिए बिल्कुल परफेक्ट होता है। Laddu में यही देसी शक्कर यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर मैंने घी लिया है, तो दो कप बेसन के लिए हमने यहाँ पे आधा कप घी लिया है। तो बस इन्हीं सब मेज़रमेंट के साथ हमें इसे बनाना है। ये बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है और इसी मेज़रमेंट से हमें बनाना है Laddu. तो सबसे पहले हम डालेंगे बेसन और बेसन को हमें भून लेना है। तो दोनों कप हम बेसन यहाँ पे डाल देंगे और इसे हम भूनेंगे बिल्कुल धीमी आंच पर। तो Laddu बनाते समय सबसे पहली बात जो ध्यान रखनी है कि इसे हमें धीमी आंच पर ही भुनना है, बिल्कुल लो फ्लेम रखना है। पाँच सात मिनट हम बेसन को ना इसी तरह से भुनेंगे बिना घी के और इस तरह से इसमें जो गुठलियाँ हैं उसको इस तरह से मैश करते जाएंगे ताकि ये इक्वल हो जाए। बारीक वाले बेसन में अक्सर होता है कि गुठलियाँ रहती हैं। पाँच सात मिनट हम इसे भून लेंगे, तब हम इसमें घी डालेंगे। इससे थोड़ा सा ये हल्का हो जाता है और घी भी कम लगता है। और ये देखिए अब हम इसमें डाल देंगे घी। थोड़ा सा एक दो चम्मच मैंने घी इसमें रख लिया है कप में बचा करके। अब हम इसे इस तरह से मिलाते हुए भून लेंगे। जब हम घी डालते हैं तो ये बिल्कुल सा ड्राई सा हो जाएगा, लेकिन इसे धीमी आंच पे भूनते भूनते जब अच्छे से भुन जाएगा तो घी बिल्कुल रिलीज़ कर देता है। बाद में हम इसमें फिर से एक दो चम्मच घी डालेंगे। अभी इसको हम भून लेते हैं। तो बाकी का बचा हुआ घी भी हम इसे डाल देंगे इसमें। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच के करीब मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल दे रही हूँ। फूड कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन जब हल्दी पाउडर से काम हो जा रहा है तो फूड कलर डालने की कोई ज़रूरत नहीं है।
इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है। अब इसे हम मिक्स कर देंगे और इसे भूनते रहेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर। लो फ्लेम पर भूनने से बेसन अच्छे से भून जाते हैं, पक जाते हैं अच्छे से और बेसन में कच्चापन नहीं रहता है। अगर थोड़ा सा भी फ्लेम हाई करते हैं तो बेसन जल भी सकते हैं और उसका टेस्ट भी बदल जाएगा और बेसन अच्छे से भुन नहीं पाएगा। तो बिल्कुल ही लो फ्लेम पर इसे हमें भूनते रहना है। धीरे धीरे इसकी बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है और इसका कलर भी चेंज होने लगता है। इसको भुनने में कम से कम 20 से 25 मिनट का समय लग सकता है। घी थोड़ा सा कम या अधिक भी डाल सकते हैं। बेसन की क्वालिटी पे डिपेंड करता है कि कितना घी बेसन में एब्जॉर्ब करता है। तो यहाँ पर देखिए बेसन भून करके हो चुका है। अभी हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे, लेकिन फिर भी हम इसे इसी तरह से मिक्स करते रहेंगे, नहीं तो बेसन जो है कढ़ाई के हीट से जल सकता है। इसी तरह से थोड़ी देर हम इसको मिक्स करते रहेंगे जब तक कि ये थोड़ा ठंडा ना हो जाए। जब ये हल्का ठंडा हो जाए तब हम इसे दूसरे बर्तन में इस तरह से ट्रांसफ़र कर देंगे किसी भी बर्तन में। तो इसे मैंने यहाँ पे निकाल दिया है और इसे पूरी तरह से हम ठंडा होने देंगे। रूम टेम्परेचर पे ही इसे हमें ठंडा करना है। बिल्कुल अच्छे से जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें भूरा शुगर मिलाएंगे। तो अभी ये ठंडा हो चुका है। ये देखिए मैं इसको बिल्कुल आसानी से छू पा रही हूँ, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हम इसे मिक्स करेंगे। फ्लेवर के लिए यहाँ पर इलायची पाउडर डाल देंगे। पाँच छः इलायची पाउडर क्रश करके डाल दिया है और फिर हम इसमें ये भूरा शुगर मिलाएंगे। एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा सा पहले हम डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अगर गरम बेसन में ही आप इसे डाल देंगे शुगर को तो Laddu जो है वो गीला हो जाता है, क्योंकि जो शुगर है वो पिघल जाता है गरम बेसन में। बाकी के बचे शुगर भी डाल देंगे और इस तरह से हम इसे हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस टाइम पे अगर ये बहुत ही ड्राई हो जाए, Laddu बंध ना पाए, तो आप इसमें थोड़ा सा घी ऐड कर दें, एक दो चम्मच। लेकिन अगर बाइंडिंग अच्छे से हो रही है तो ये बिल्कुल परफेक्ट है, इसमें हो जाएगी। तो अभी ये अच्छे से मिक्स कर लिया हमने और ये देखिए ये अच्छे से बाइंड भी होने लगी है। अगर आपको कोई सा भी ड्राई फ्रूट पसंद है तो आप इसमें ड्राई फ्रूट रोस्ट करके कट करके डाल सकते हैं। वैसे बेसन का Laddu ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। तो कुछ बातों का ध्यान रखें, मेज़रमेंट का ध्यान रखें तो परफेक्ट Laddu आप घर पे बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा मेलन सीड्स, जो कि Laddu में बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसकी जगह पे ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और इसके बाद हम इसका Laddu बनाना शुरू करेंगे। तो बिल्कुल एक साइज़ के Laddu बनाने के लिए किसी भी कटोरी, कलछी या चम्मच से नाप लेकर के इस तरह से आप बना सकते हैं। यहाँ पर चटनी वाला कटोरी लिया है मैंने और एक एक कटोरी इस तरह से हम ले लेंगे। इससे बिल्कुल एक बराबर Laddu बनेंगे और हाथों से दबाते हुए इस तरह से हम इसको गोल गोल में राउंड में हिलाते रहेंगे ताकि ये बिल्कुल इक्वल गोल बन जाएगा।
तो ये देखिए हमारा Laddu जो है ये बन गया है और इसी तरह से हमें सारे Laddu बना लेने हैं। बिल्कुल परफेक्ट Laddu बना है। तो अभी घी इसमें मेल्ट है और थोड़ी देर बाद ये बिल्कुल परफेक्ट हो जाता है। महीनों तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो इस त्यौहार आप भी इसे ज़रूर बनाएं और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें। तो मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद एंड बाय बाय।